Hello everyone, my name is Raman Luthra and welcome to CA Raman Luthra classes. SEBI Grade A Phase 1 का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है और जो एक्सपेक्टेड था कि इस बार जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं जो पेपर टू के लिए क्वालिफाई करेंगे वो काफ़ी कम होने वाले हैं पिछली बार के कंपैरिजन में। लास्ट टाइम अप्रॉक्सीमेटली 12,000 स्टूडेंट ने फेज वन के एग्जाम को क्लियर किया था और इस बार जनरल स्ट्रीम के अंदर ये नंबर घट के रह गया 6,116, आधे हो गए ऑलमोस्ट जो बच्चे मेंस का एग्जाम देने जा रहे हैं। तो जो जो स्टूडेंट्स क्लियर किए हैं इस एग्जाम को उनको कॉन्ग्रेचुलेशंस। और टाइम आपके पास बहुत कम है इस समय पढ़ाई में ध्यान लगाने का। और जो बच्चे क्लियर नहीं करें वो इस एग्जाम को अगर दिल से क्लियर करना चाहते हैं तो आज से ही प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दे। CA Raman Luthra Classes ने अपने कोर्सेज के प्राइस को बहुत ही ज़्यादा रिड्यूस कर दिया ताकि सब इस कोर्स को परचेज कर सके और पढ़ाई कर सके। हमारा फुल कोर्स अवेलेबल है मेरी ऐप पे थ्री थाउजेंड रुपीज़ का, टू ट्रिपल नाइन का, और जो M C Q based study course है वो ट्रिपल नाइन में अवेलेबल है। इस फुल कोर्स के अंदर आपको lectures, notes, topic wise test, subject wise test और फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे। और ये M C Q based study course के अंदर आपको topic wise test, M C Q files और फुल लेंथ मॉक टेस्ट दिए जाएंगे। तो जो जो बच्चे क्वालिफाई किए फेज टू के एग्जाम के लिए, आपको आज से और ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करना है। चांसेस अच्छे हैं आपके सिलेक्ट होने के। 240 स्टूडेंट्स को बुलाएंगे इंटरव्यू के लिए। नेक्स्ट स्टेप आपका इंटरव्यू के अंदर जाने का ही है, उसी के बारे में सोचना है कि 240 स्टूडेंट्स में हमें आना है। चलो जी, आज के लिए इतना ही, बाय बाय।